वर्तमान के संघर्षों से आगे बढ़कर जब भविष्य की बुलंदियां दिखाई देने लगे तो ये अवश्यंभावी तौर के ऊपर समझ लेना चाहिए कि हम सही रास्ते की ओर अग्रसर हैं, जहां कोई भी बुलावे और भटकाव मौजूद नहीं है। मकर राशि के जातक, या यूं कहें कि शनिदेव प्रधान राशि के जातक, जो वर्तमान समय में साढ़े साती का मध्य प्रवास काल भोग रहे हैं और स्वयं शनिदेव मकर राशि स्थान में चलते हुए जब वक्री हों, देवगुरु बृहस्पति पराक्रम भावस्थ आधार में वक्री हों, शनिदेव की तीसरी दृष्टि राशि भाव से पराक्रम भाव पर हो, तो व्यक्ति वर्तमान के कर्म के साथ में भविष्य की गुंजाइशों को जोड़कर देखता हुआ किस तरह के रास्तों को अपनाए, ये उसके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसी क्रम में अगस्त 2022 का मासिक राशिफल मकर राशि के जातकों के लिए लेकर हम यहाँ उपस्थित हुए हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं। प्रथमतया आप यहाँ ये देखिएगा कि 10, 11 एवं 12 अगस्त 2022 के साथ में चंद्रमा मकर राशि स्थान में ही रहने वाले होंगे, तो वहीं शनिदेव की स्थितियां भी मकर राशि स्थान में ही यहाँ पर चलायमान है और अभी शनिदेव वक्री भी चल रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति पराक्रमेश होकर पराक्रम भाव की स्थितियों में भी निरंतर तौर पर गतिमान, देवगुरु भी यहाँ पर वक्री, तो वहीं राहु चतुर्थ भाव में, केतु की स्थितियां दशमस्थ आधार के साथ में चलती हुई समसप्तक आधार में दोनों ही ग्रह रहने वाले होते हैं। मंगल यहाँ अंगारक दोष को समाप्त करके स्वराशि स्थान से निकलकर वृषभ राशि स्थान में यहाँ 10 अगस्त 2022 से प्रवेश कर जाएंगे। तो वहीं पर शुक्र एवं सूर्यदेव की स्थितियां लंबे समय तक यहाँ कर्क राशि स्थान में बनी रहेंगी। शुक्र जहां 7 अगस्त 2022 से कर्क राशि स्थान में प्रवेश करेंगे, तो वहीं सूर्यदेव की स्थितियां 17 अगस्त 2022 तक यहाँ कर्क राशि स्थान में, उसके बाद में सूर्यदेव सिंह राशि स्थान में प्रवेश करने वाले हो जाएंगे। अष्टम भाव में यहाँ पर बुध की स्थितियां 20 अगस्त 2022 तक बनी हुई है। और हम चर्चा की शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ में। राशि भाव के अधिपति प्रथम भाव में है, शशियोग निर्मित हो रहा है, परंतु साथ ही साथ में यहाँ साढ़े साती के असीम संघर्ष भी साथ में है, जो कि जनवरी 2023 तक अपने पीक की तरफ जा रहे हैं। आप ये गौर कीजिएगा कि व्यक्ति जब कई बार धोखे खाता है तो प्रत्येक आसपास के व्यक्तित्व को भी उसी संदेह से देखने लगता है। इस महीने ऐसी स्थितियों से आपको बचने की आवश्यकता है। प्रथम निवेदन आपसे यही है। दूसरे आधार पर आप इस बात पर पूर्णतया गौर करते हुए चलिएगा कि यहाँ आपके लिए कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में इसी अंतराल के साथ में चलते हुए रियल एस्टेट संबंधी कार्य, ऑयल संबंधी कार्य के साथ में कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेना है, ये महीना उस लिहाजा आपके लिए श्रेयस्कर स्थितियों को निर्मित करता हुआ नजर आता है। और वहीं आप ये भी गौर कीजिएगा कि आप बिजनेस में या फिर जॉब में किसी भी मेजर चेंज को इवॉल्व करके अपने साथ में एक तरह से बढ़ोतरी के क्रम को देखना चाहते हैं, उस लिहाजा भी ये समय विशेष आपके लिए प्रगतिमान है। साथ में ही ये गौर करने की आवश्यकताएं यहाँ पर आपके लिए रहेंगी कि एडामेंट अप्रोच निकल कर आ सकती है, उससे संभलिएगा। व्यर्थ के क्लैशेस यहाँ पर निकल कर आ सकते हैं, उससे भी दूरी बनाकर रखें। परंतु नौकरी पेशा जीवन में ले ऑफ जैसे कोई भी सिचुएशन सता रही थी, छोटा सा रास्ता निकलता है कि आपके लिए स्थान परिवर्तन की स्थिति आ जाती है और नौकरी पेशा जीवन में एक तरह से सुगमता रहती है। ये एक जो अप्रोच है सामने निकल कर आ सकती है, उसके साथ में आप जीवन को जोड़ने का प्रयास कीजिएगा। हालांकि ये बात ज़रूर है कि व्यापारिक जीवन में लंबी दूरी के निर्णय आपके लिए ज़्यादा बेहतर परिप्रेक्ष्य के साथ में जोड़कर दिखाई देंगे और उसी के साथ में आपको अपनी सारी ही प्रोग्रेस भी यहाँ पर देखते हुए चलना चाहिए। ये एक स्पष्टता बनाकर आप रखिएगा। तो कुल मिलाकर शनिदेव की स्थितियां यहाँ सकारात्मक संघर्ष के साथ आपको लेकर चल रही है। चेंजेस की अप्रोच यहाँ पर आपके लिए फ्रूटफुल कही जा सकती है, परंतु शुरुआती संघर्ष बने रहेंगे। द्वितीय भाव, द्वितीय स्वयं से द्वादश होकर यानी धनेश, वाणी और कुटुंब भाव के अधिपति स्वयं से द्वादश होकर राशि भाव के साथ में है, तो इसी वजह से यहाँ पर ओवर कॉन्फिडेंस में आकर एक्सपेंसेस के अप्रोच को बढ़ाने से बचिएगा। रुपया पैसा आया, अब लगने लगा कि समय संवर चुका है और अब हम अपने तेवर को परिवर्तित करके चलते हैं। ऐसी स्थितियों में व्यक्ति कई बार गफलत में आता है। आज एक रुपया कमाना, परसों दो को देखना और उसके बाद में चार को देखना गफलत है। आज एक रुपए की आमदनी है, हो सकता है कल पचहत्तर पैसे के साथ में कुछ समय चलना पड़े, परसों हो सकता है कि पुनः डेढ़ रुपए की तरफ गतिमान हो, परंतु इस कैलकुलेशन के साथ में खुद के एजम्पशन को यहां पूरे तरीके से नेगेटिव अप्रोच देने से आपको बचना चाहिए। ये एक निवेदन। पुनः एक बात पर गौर कीजिएगा कि वाणी यहां पर जितनी मृदुभाषिता के साथ में रहेगी उतना अच्छा है। अटके हुए रुपए और पैसे में पुनः रफ्तार की गुंजाइश आपके लिए पूर्णकालिक तौर के ऊपर निकल कर आने वाली होती है, उससे कहीं पर भी दुविधा और भ्रम के घेरे उपस्थित नहीं है। तो वहीं पारिवारिक जनों के साथ में किसी भी तरीके के क्लैशेस के अप्रोच को दूर करके रखना आपके लिए ज़्यादा हितगामी रहेगा। आप ये भी गौर कीजिएगा कि व्यापारिक जीवन के अंदर साझेदारी में चल रहे थे, अब अलग-अलग होने की तैयारी है, तो किस तरह से फाइनेंशियल सेग्रीगेशंस होंगे उस पर इस महीने बहुत पैनी निगाह बनाकर रखिएगा। भ्रम और भुलावे में किसी भी तरीके की जो एक तरह से आपको बात कही जा रही है जिसमें एक तरह से लोभ है, ऐसी प्रवृत्तियों से आप बचें। स्पष्ट निर्णय के साथ में जाना आपके लिए ज्यादा जरूरी है। तो वहीं पराक्रम भाव, प्रथमतया इस बात पर आप गौर करके चलने वाले हों कि देवगुरु बृहस्पति पराक्रमेश होकर पराक्रम भाव के साथ में ही गतिमान है। इसी वजह से ये गौर करने की रिक्वायरमेंट होगी कि कोई भी प्रमोशन आदि लंबे समय से अटकी हुई थी, वहाँ आपके लिए इस महीने भी बहुत अच्छी स्थितियाँ रहेंगी। यदि कुंडली में शनिदेव या देवगुरु बृहस्पति में से कोई भी ग्रह जन्मकालिक आधार पर वक्री, और अभी जब ये दोनों ही ग्रही व्यवस्थाएं वक्री चल रही है, तो गौर कीजिएगा कि आकस्मिक तौर पर ऑफर निकल कर आते हैं। जिस डेजिग्नेशन की एक्सपेक्टेशन भर सपने में भी नहीं थी वो सामने निकल कर आती है और व्यक्ति वहां स्वयं को जोड़ता चला जाता है, तो सारे ही जो चेंजेस के बेसिस हैं वो उसके सामने आने लगते हैं। आप एजुकेशन, टिम्बर संबंधी कामकाज, हैंडीक्राफ्ट संबंधी कामकाज या फिर कोई भी ऐसा कार्य जो कि विदेश संबंधी स्थितियों के साथ में जुड़कर चलता है, कोई भी पॉजिटिव अप्रोच आपके सामने आ रही है, ऑफर यहाँ सामने है, सहर्ष स्वीकारोक्ति बनाकर सहजता भी रखिएगा, जिससे अगले व्यक्ति को ये नहीं लगने पाए कि आपको नितांत आवश्यकता है इस स्थिति की। ये एक क्लैरिटी अपने साथ में आप बनाकर जरूर रखें। भाइयों और मित्रों के साथ में संबंधों में यहाँ आपके लिए एक बेहतरी लगातार अब जुड़ती चली जाएगी, ये भी आप गौर कीजिएगा। यात्राओं से संबंधित कामकाज इस महीने सफलता के प्रतिमान के रूप में सामने आ रहे हैं। चतुर्थ भाव भ्रम और भय के घेरे यहाँ साथ में बने हुए हैं। जो आपके हृदय के भीतर कोई भी संभावना घर किए हुए थी कि इस कार्य को ऐसे करेंगे और बहुत आगे बढ़ जाएंगे, वहां भ्रम आता है। हम 90% तक अपनी इनोवेटिव स्ट्रेटजी को छोड़ देते हैं और कहीं और बढ़ जाते हैं। ऐसी प्रक्रियाओं से इस महीने संभलने की आवश्यकता है। केमिकल संबंधी कामकाज में भी धीमापन बनाकर रखना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। ये निवेदन है आपसे। माता के स्वास्थ्य को लेकर बनी हुई चिंताएं धीरे धीरे अब कम होने की तरफ जाएंगी, परंतु फिर भी प्रॉपर बेस के मेडिकेशन के साथ चलें। हाँ, एक बात यहाँ इंपॉर्टेंट है कि चतुर्थेश पंचम में 10 अगस्त के बाद में है और शुक्र के राशि स्थान में है। आप यदि यहाँ पर रियल एस्टेट संबंधी किसी भी मेजर डिसीजन की ओर जाना चाहते हैं, उसको रिफ्लेक्शन में लेकर आया जा सकता है। आप एग्रीकल्चर संबंधी कामकाज की शुरुआत को अपने जीवन के भीतर उतार कर आगे बढ़ना चाहते हैं, तब भी चतुर्थेश का पंचम भाव में होना अपने आप में वृहद योग कारक स्थिति को निर्मित करता है। और इसी ताकत के साथ में बिना कुछ सोचे आपको अपनी प्रोग्रेस के बारे में लगातार बढ़ने का साहस दिखाना चाहिए। ये है पंचम भाव के एक आधारभूत स्तर की प्रवृत्ति। और वहीं पर यह भी गौर करने की आवश्यकताएं आपके लिए पूर्णकालिक तौर के ऊपर बनी हुई है कि यहाँ जो आप हृदय संबंधी रोगों से परेशान थे उसमें भी काफ़ी हद तक नियंत्रण निकल कर आने वाला हो सकता है। हम बात करते हैं पंचम भाव की। पंचमेश होकर जो यहाँ शुक्र की स्थिति आप सात अगस्त के बाद में सप्तम भाव में देख रहे हैं, जो भी आप यहाँ शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में है, त्वरित गति में एक बार निर्णय ले लिया उसको पुनः आप अंडू करने की तरफ बिल्कुल भी नहीं जाएं। कंप्यूटर की भाषा है लेकिन यहाँ पर बहुत काम की है और ये एक अप्रोच आपको कहीं ना कहीं स्मृतियों में रखनी चाहिए। इसी के साथ में जो निर्णय ले लिया है उसके साथ में निरंतर गतिमान रहें, ये एक बात। टेक्निकल एजुकेशन के साथ में यहाँ पर एक पॉजिटिव रिफ्लेक्शन आपके लिए बना रहेगा। ये ही समय संभावनाओं के साथ में चलते हुए संबंधों के अंदर एक अलग ताकत और साहस आपको दिखाने वाला होता है। आपने किसी भी रिलेशन के साथ में लाइफ को देखा है, अब आप एक प्रोग्रेसिव बेस देखना चाहते हैं, वहां बढ़ सकते हैं। परंतु ये ध्यान रखिएगा कि जो भी महिलाएं संतान सुख की ओर हैं, ट्रैवल टाला जा सके, स्वास्थ्य का पूरा ख्याल रखा जा सके, इसी में समझदारी है। और ये जो फैमिली वे के साथ में समय चल रहा है, पंचम के मंगल जब भी होते हैं और शुक्र के राशि स्थान में होते हैं तो कई बार दुविधाएं निकल कर आती है। खुद को जितनी सार संभाल के साथ में एक रेस्ट के अप्रोच के साथ में आप लेकर चलते हैं उतना बेहतर है। वहीं षष्ठ भाव, षष्ठेश होकर जो यहाँ बुध की स्थिति अष्टम भाव में सूर्य के राशि स्थान में है, ऋण संबंधी स्थितियों से बहुत ज़्यादा संभल कर आप चलिएगा, ये आप ध्यान रखें। शत्रु आपकी सोच पर हावी नहीं है, परंतु कहीं ना कहीं संघर्षों में आपको एक तरह से सम्मिलित करने वाले हो सकते हैं। यह समय थायराइड संबंधी स्थितियों से, कहीं ना कहीं त्वचा संबंधित विकारों से भी सावधान रहने का है, क्योंकि मंगल की दृष्टि बुध पर और यहाँ सूर्य की राशि स्थान पर है। रोगेश होकर यहाँ पर एक तरह से बुध है जो कि त्वचा के अधिपति है, वहीं रोग से रोग के अधिपति मंगल है जो कि यहाँ स्वयं एक तरह से पंचम भाव में है, शुक्र के राशि स्थान में है। रक्त में कोई विकार आया तो कई बार वो त्वचा के ऊपर दिखने लगता है। ऐसी स्थितियों से इस महीने आप पूर्णतया खुद को जागरूक रखिएगा। इसी के साथ जो फाइनेंशियल बर्डन्स बढ़े हुए थे उनको कम करने के लिए किसी और गली की ओर जाने से आपको बचना चाहिए, परंतु कोई भी भूमि संबंधित सौदेबाजी अटकी हुई थी वो इस महीने पूर्णता की ओर आ सकती है। इस एक मूल मंत्र को आप स्थापित करते हुए चलिएगा। भाग्येश होकर जो बुध की स्थितियां हैं स्वयं से द्वादश है, सूर्य के राशि स्थान में है। इसी वजह से ये गौर करने की आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी कि भाग्य का सहयोग उस स्तर पर नहीं है जैसा आप चाहते हैं। ये एक बात है। दूसरी प्रक्रिया के साथ में इस एक मूल मंत्र को भी आप स्थापित करके चलिएगा कि यहाँ पर कहीं ना कहीं जो भी कामकाज आपके लिए मैनेजमेंट की एजुकेशन के साथ में होते हैं या मैनेजमेंट की टर्म के साथ में जुड़े होते हैं, वहाँ पर भी फॉर्च्यून का कोई भी सपोर्ट नहीं है। इस एक प्रवृत्ति से संभलने की ज़रूरत पूर्णतया रहेगी। और ये गौर करते हुए चलिएगा कि आध्यात्मिक चिंतन में यहाँ पर पूर्णतया आपके लिए कमी बनी हुई है। जो प्रखरता साथ में थी उसमें एक तरह से नेगेटिविटी है। प्रश्न ये उठता है कि बृहस्पति देख रहे हैं यहाँ पर बुध के राशि स्थान को, भाग्य भाव को, तो फिर आध्यात्म का एक तरह से आधार क्यों नहीं है? क्योंकि बृहस्पति भी शत्रु राशि स्थान को देख रहे हैं, इसी वजह से ये दुविधा है। तो जो कार्य यहाँ लंबे समय से संघर्ष में थे, संघर्षों के साथ में ही चलते हुए प्रतीत होते हैं, परंतु आप अपनी ऊर्जा को बनाकर रखिएगा। वहीं दशम भाव में केतु है, आकस्मिक तौर पर कुछ बाधाएं निकल कर आ सकती है, उससे आप संभलने की चेष्टा करें, परंतु ये भी है कि आकस्मिक तौर पर समाधान भी साथ में रहेंगे। नौकरी पेशा जीवन के अंदर आप स्वयं को यहाँ पर बचाने से बचिएगा। कई बार व्यक्ति सोचता है कि संकुचित होकर चलते हैं, अपनी तो नज़र ही किसी पर नहीं पड़े या हम पर कोई भी नज़र रखने वाला ही नहीं हो, ऐसी प्रवृत्तियों के साथ में चलें। उस एक अप्रोच से संभलना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। इसी के साथ प्रबंधन संबंधी कामकाज में बेटरमेंट की प्रोस्पेक्ट नहीं है जैसा आप देखना चाहते हैं। शुरुआत में भी हमने निवेदन किया, मध्य में भी किया, बुध की स्थितियों के साथ में भी चर्चा की। इसी वजह से खुद को सेल्फ मैनेज करके आप चलिएगा। व्यापारिक जीवन के अंदर यहाँ पर पुराने लोगों का सहयोग पुनः प्राप्त हो सकता है। वहीं लाभ भाव, लाभेश होकर जो मंगल का आधार है वो पंचम में है, सातवीं दृष्टि से यहाँ पर मंगल पुनः लाभ भाव को देखने वाले जो कार्य अटके हुए थे उनकी पूर्णता की गुंजाइश संघर्ष के बाद में है। मेडिकल फील्ड में जो भी महानुभाव हैं उनके लिए पॉजिटिव इंडिकेशन, परंतु रक्त संबंधी विकारों से आप सावधान रहकर यहाँ पूर्णतया गतिमान रहने का प्रयास करते चले जाइएगा। ये स्पष्टता अपने साथ बनाकर रखें। साढ़े साती के मध्य प्रवास काल के अंतिम सिरे के साथ में आपके लिए अब धीरे धीरे प्रोग्रेस निकल कर आती चली जा रही है। ये मूल मंत्र आपको बनाकर रखने की ज़रूरत अपने साथ रहेगी। वहीं हम यदि द्वादश भाव की ओर बढ़ते हैं, द्वादशेश होकर देवगुरु बृहस्पति की जो स्थितियां यहाँ पर है, इसमें आप एक ही बात गौर कीजिएगा कि इनका चार दस का संबंध है। विदेश संबंधी कार्यों में एक प्रगति निकल कर आती है, परंतु छोटे छोटे अटकाव से पूर्णतया बचकर चलने की आपके लिए आवश्यकता रहेगी। खर्चों पर नियंत्रण रखने का पूरा पूरा प्रयास आप जरूर करें। तो ये था मकर राशि के जातकों के लिए अगस्त 2022 का मासिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ में उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।